कि अपने नहीं टॉपिक वीट इस्टोन सर्किट आफ क्यापसिटर की स्टड़ी करेंगे एक्जांस में कई सारी नुमेरिकल ब्रॉब्लम्स इस प्रकार की कोश्चन पूचे जाते हैं जिनमें कैपसिटर्स को हम लोग वीट इस्टोन ब्रिज के फॉर्म में अरेंज करते हैं और नेट कैपसिटर्स की कल्गुलेशन करते हैं तो पहले भी आप लोग इस प्रकार की कोश्चन पूड़े हैं प्रैमरी ये टॉपिक कहा है रडिस्टंस का R1, R2, R3 और R4 लेकिन इसी में R1, R2, R3, R4 की जगए जब किसी नुमेरिकल में C1, C2, C3, C4 को वीड इस्टोन प्रिज के फॉर्म में अरेंज किया जाता है तो कैपसिटर्स को कैसे निकाला जाता है तो बड़ा ही इपॉर्डन टॉपिक है बच्चों कौन सा वीड इस्टोन सर्केट और दा कैपसिटर संदार्यतों का वीड इस्टोन से वीड इस्टोन प्रिज के बारे में जन्रल आइडिया तो आपको होगा ही कि अगर हम लोग किसी की सर्केट में कैपसिटर्स को एक वाड़ी रेट रही है एक समांतर चत्र पुछ बोल्डो पैर्लेलोग्राम के फॉर्म में अगर इस प्रकार अरेंज करतें कि चारों संदारिक फोर क्यापसिटर्स सीवन, सीपू, सीपू, सीप्री और सीपूर इस प्रकार अरेंज में लगाई जैंज समांतर चत्र पुछ यानि पैर्लेलोग्राम के तो ऐसा अरेंजमेंट वीट स्टों परिज कहलाते हैं ये हैं सीपाइब तो कौन काईसे यापसिटर हो गएं सीवन, सीटू, सीटू, सीट्री, सीपूर और सीपाइब सीपाइब कहाँ पर लगा हुआ है टाइवोरा लेटी में और वागि C1, C2, C3, C4 कहां लगे हैं? आप में यानि बोजाओ नहीं. तो ऐसे सर्क्रिट को लोगोते हैं, अपको संदारित्रों का रीट स्टोन परित। तो ऐसा यह सबसे पहली कर्डिशन होती है, कि अगर C1 upon C2 की वै्यू, C3 upon C4 की value के बराबर हो गई C1 upon C2 is equal to C3 upon C4 तो ऐसा circuit कहलाता है balance circuit इसको हम लोग संब्दुलिक परिपत के नाब से जाते हैं और अगर कोई बीटिस्टों ब्रिज balance होगा तो जो C5 है side, side क्या diagonal यानि विकर्ड विकर्ड AD में लगे संधारे उत्र C5 को नगण लिया जाता है किसी भी balance circuit में इन a balance WSB capacitor C5 is taken as negligible सबको सुन में आगे अक्षों कि अगर विकर्डिस्टों ब्रिज हमारा balance है सबको लिक है उसकी सबसे बड़ी पैचान क्या है C1 upon C2 is equal to C3 upon C4 और ऐसी कर्डिसन में C5 को निगलेजिबर अर्था तो नगण लिया जाता है अगर C5 निगलेजिबर होगा तो circuit में केवल C1, C2, C3, C4 होगे और हमारा नया re-arrange circuit re-arrange circuit कुछ ऐसा होगा कुछ ऐसा होगा इसमर C5 कोट नोगन एड़ा दिया ये C1, ये C2, ये C3 और ये C4 तिक ये टर्मिनल है B और ये टर्मिनल है विटा C डाट इस A, डाट इस B ऐसा circuit होगे आप re-arrange circuit सभी लोग नोड़ करते चले साथ साथ में C1, C2, C3, C4 में अब अगर हम लोग इस circuit को ध्यान से देखे ये वारा circuit सभी लोग ने मिला लिया था तो इस circuit को लोग यही पर adjust कर लेते हैं तो जो charge C1 में वही C2 में और यहां पर जो charge C3 में वही C4 में तो जो net charge होगा वो यहां पर जाएगा इसका मतलब C1, C2 में charge equal है इसको हम लोग ने Q1 बोला C3, C4 में charge equal है इसको हम लोग ने Q2 बोला तो Q1 किसमें किसमें है C1 और C2 में और किंटू किसमें किसमें C3 और C4 में और हम दो जाते हैं जिनमें Charges से हो वो Series combination कहला रहा है तो C1-C2 किसमें होगे? Series में और C3-C4 में किसमें होगे? Series में और दोनों की capacity आपस में किसमें? Parallel में यानि समांतर सही होज़न में होगी नोट्स को बनाने चलिए साथ-साथ ताकि आपको topic और भी सरन लगे तो इस प्रगा बच्चों भी तो ने सीखा कि जब C1-C2 Series में होगे C1-C2, R in Series यह स्रणी कर दो है तो Series में किसमें 1 upon C3 is equal to 1 upon C1 plus 1 upon C2 that is equal to C1 plus C2 upon C1 C2 तो Series पराबर C1-C2 upon C1 plus C2 यह आगे हैं C1 यह किसका जबासिटन्स है? C1-C2 का बड़े रहां से समझीए का बिल्कुल भी परिशान होने की जोगरत नहीं चीज बड़ी आसान है हमको कायदे से स्कॉंसेट को समझना है यह सारे थोट्स अगर आपके माट में क्लियर हो गए तो आपको नुवेरिकल टफ नहीं लगेंगे तो यह दोनो Series में इसी प्रकाव C3-C4 Series में तो C3-C4 यह 20 रणी क्रम में हैं तो इनकी क्याता से टन्सकॉंप लोगों ने C2-S बुला बिटा यह C2-S तो यह C2-S और यह आगया C3-C4 अपन C3-C4 यह आगया C2-S और यह दोनो C2-S और C2-S आपस में कैसे हैं समांतर बीज़ पैरलल सो C2-S एड़ C2-S बोथ आपैरलल दोनों समांतर हैं अगर दोनों पैरलल होगे तो resultant capacitance C2-S प्लस C2-S तो बच्चों क्या असाड़ आया CQ-Valent is equal to C1-C2 अपन C1-C2 प्लस C2 प्लस C3-C4 अपन C3-C4 प्लस C4 बेटा यह कॉमन फार्मूला आगया जिसकी help से हम लोग परणानी धालिदा या resultant capacitance को count करते हैं तो अगर कोई भी problem हमारे पास बीटिस्टों प्रिच की है उसमें C1-C2-C3-C4 लगे हैं और यह balance form में हैं इसमें balance form में तो ऐसी condition में अगर हमको EQ-Valent निकालना हो हमको total निकालना हो हम लोग direct इस पारगुले का यूच कर सकते हैं CQ-Valent is equal to C1-C2 अपन C1-C2-C3-C4 अपन C3-C4 इसको बोला जाता है परणामी धारिता यानि resultant capacitance सबको topic अच्छी तरह clear हो गया बोलो सबको zone में आ गया नोटकर लीजे प्राग से तो बच्चों भी हम लोगोंने Wheatstone बिच के balance circuit के concept को समझा और हम लोगों नहीं ये देखा कि अगर हमको कहीं पर भी परणामी धारिता निकालना हो resultant capacitance को निकालना हो तो हम लोग formula को कैसे यूज करते हैं ठीक है अब हम लोग इसकी कुछ अबली केसर पे जान दे जैसे देखो कोई भी question अगर ऐसे अरद किया जाएगा यहाँ पर यह terminal ने x और यह y की that is c c and c और option जोगों से बोला गया कि हमको निकालना है final capacitance परणामी दायता गयार करिए बड़ा ही चलता हूँ सवाल है कई जन्हें ऐसे question दूस दिये जाते हैं जिसमें हमसे कहता है final capacitance को calculate करो बड़ा असाल है हमारे लिए सबसे पहले हम तो एक काम करेंगे चार्ज को यहां से send करेंगे एक्स से जैसे ही चार्ज इस terminal पर पहुंचेगा तो चार्ज का division हुआ अब जो चार्ज इस वाले c में पहुंचा इसको आपको सम्झाने की उन्हें नमबरीं करदी वन टू और ट्री तागी आपको आसाल लगे तो वन में तो चार्ज पहुंचा उससे ये प्लेट होगा इस positive और ये negative अब जैसे ये चार्ज ही यहां पर आया तो ये फिरसे डिवाइड होगे है अब जो चार्ज यहां पर आया तो ये भी quality हो और ये negative और चार्ज के बाद जैसे ही आवेज यहां पहुंचा तो इस चार्ज की कुछ amount यहां पर थी और ये चार्ज यहां से यहां तर इसमें add हो गया तो इसमें ये नया चार्ज लेया जिससे ये negative quality हो और ये negative अगर आप तीनों क्यापसिटर के चार्ज को अलग-अलग देखें तो आपको ये पता चलेगा कि तीनों में जो चार्ज हैं तो different हैं मिस अलग-अलग हैं इसमें ये चार्ज ये positive ये negative ये positive ये negative ये positive ये negative बट amount आप plus and minus गनावेस और इनावेस की जो मात्राई हैं वो अलग-अलग हैं वो different हैं वो भिन-भिन हैं इसलिए ये तीनों capacitor आपस में parallel हैं समांतर संयोजन आज़ा capacitors are parallel to each other सभी संदार्ज समांतर संयोजन में हैं और जब ये सारे capacitance parallel में होगे तो parallel की capacitance c1 plus c2 plus c3 so c plus c plus c so question का answer आगया cp is equal to 3c this is the final capacitance of this question cp is equal to c1 plus c2 plus c3 ठीक है अगर इसी पे कोई value अगर आपको दी जाती ही मुश्चत पे तो भी हम सवाल को वैसे ही लगाते हैं आपको concept clear हो गया होगा यगर इस प्रकार के circuit में कहीं पर भी capacitor अरंज दिये गए हैं suppose that 2 microfarad 2 microfarad 2 microfarad और हम लोग इसे कहा जाए कि आप परणामी धायरा निकालिए आप equivalent capacitance को calculate करिए तो बड़ा असान है अभी हम लोगों ने देखा कि तीनों series में parallel में है so 2 plus 2 plus 2 that is answer will be 6 microfarad questions of question में आगया दोनों question दोट दर लए copy में next question देखी बच्चोर जैसे question लोगों ये दिया गया है विसलाला question सब कुस्वान में आगया होगा तीनों capacitor जिसमें दे parallel अब number 8 capacitor अगर बढ़ा लिए जाए जैसे for the example कोई की सर्कित हुनों के पास किसका गारता दिया रहे है वेली बहुत important circuit है basic questions है जब तक ये आपको नहीं आएगे तब तक आप आगे बादे next level की problem में दिक्कत मैसूस करोगे इसकी पहली चीज़ों को समझना बहुत जोगी है कि सर्कित संकुरसां में आ गया है यहां पर को कि मैंने सी यहां पर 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 समय और फिर से problem हमारे पास नहीं है कि हमको निकालना है प्रणामी धारिता यानि resultant यानि प्रणावी भारिता बड़ा साने स्कूर्ण करना नमबर आप क्या पासे यह विल्ट इस्टोन ब्रिज क्या है तो सबसे पहले हैं उसको री अरेंज करेंगे तो री अरेंज बिसलिए जब आप इसको री अरेंज करोगे तो सर्कुट को चिस्कतार का होगा देखें यहां पर यह एक्स और यह वाई तो यहां पर यह एक्स और यह वाई यहां पर यह M और N तो यहां पर यह M और यह M अब यहां पर देखें यह है X M देखो एकसम नहां है सर्किट में X और M तो ये है C तो यहां पर हम को रहें लिटी का C उसके बाद देखिए MY कहां पर MY ये M और ये Y MY तो देट इक आल सो C फिर उसके बाद में XN तो ये X और ये M तो ये भी कितना हो गया C और फिर ये कितना N και, ये N और ये Y तो ये भी हो गया C और ये कोवटा बीच में M तो ये Mn भी कितना हो गया C, इसका उन्दब कौन-कौन से केपसिटर हो गय है इसकर उन्दब कौन-कौन से केपसिटर हो गय है C, C, C और C और mid केपसिटर भी हमारे पास क्या रगा है C अब ज़र देहां देरें यह बाद यह है इससे यह बनाना सब को आना चाहिए यह में सर्केट है और यह री अरेंग्ट सर्केट इससे यह बनाना आना चाहिए सब को सर्केट जोड़ना सब में आ गया तो यह C1, C2, C3, C4, C5 C1, C2, C3, C4, C5 हम लोग जनली को कोश्चक का लॉजिक में क्लियर हुथा तो हम लोग मोस्टली क्या करते हैं इसको अलमान लगा लेते हैं कि यह C1 यह C2, यह C3, यह C4, यह C5 लेकिन वो अलमान का तरीका गलत हैं आप कॉंसट से डाइगराम को बना के सीखा लो तो यह कौंसा एक्सम तो यह हो गया C1 देखेगा तो यह हो गया C1 यह क्या हो गया C1 उसके बाद हमें यह एक्सम के बाद में यह देखों यह MY तो तहाँ पर FI, M और Y तो यह हो गया C2 यह क्या हो गया C2 तो यह C1 और यह C2 जनरली जब उन्हों इसको पढ़ते हैं को यह नहीं आता समन में उन्हों लोग अन्वान लगाते हैं C1, C2, C3, C4, यह C5 जैसे हमने पहले कर दिखाए हैं लेकिन यह C1, यह C2, यह C3, यह C4 और यह C2, इसका मतलब यह हुआ, कि जो सर्केट में हमको कैपसेटर जिवन हैं, उनको इस प्रगार, अगर हमको कहीं पर अंदाजा भी लगाना हैं C2, कौन-कौन से कैपसेटर कौन-कौन से हैं, तो मैंसे अनुमान लगाएं कि जैसे मैंने आपको बढ़ता हैं, तो यहां होने पड़ा था, C1, C2, C3, C4, C5, तो C1 अपान C2, 5WSB, बैलन्स अप कंडिशन, वीट स्टोर संकौन की सर्थ से, C अपान C is equal to C अपान C, मैं C1 अपान C2 is equal to C3 अपान C4, तेरफोर 1 is equal to 1, इसका मतलब यह सर्केट बैलन्स है, और जोब यह सर्केट बैलन्स है, तो मिडल वाला कैपासिटर, यह वाला कैपासिटर, क्या होगा, यह वाला कैपासिटर, निकलाइजिवल यारी नगर्ड होगा, इसका मतलब क्या होगा, कि C और C, C और C, केवल यही सर्केट में हमारे बास बचेगे, और यह दोनों तो अभी पीज़े हम लोगने फार्मुले को समझा है C1 is equal to C3 is equal to C4 is equal to C तो अगर एक क्यू वाइरंट के अपसे था है इस हम लोग निकाले तो C1 C2 upon C1 plus C2 plus C3 C4 upon C3 plus C4 इसको जब आफसाल करोगे तो C2 C2 C1 plus C2 तो 2C यहाँ पर आप जाओगे तो C2 और C3 plus C4 again 2C और C से C cancel C से C cancel C by 2 C by 2 that is equal to 2C by 2 और 2 से 2 cancel तो फाइनल आफसार किमना आया C तो इस वाद को आप लगन भी कर लें तो अगर किसी वीट स्टोन सर्किट की चाओ नुजाओं में लगे हुए सर्दारित्र परावर दारिता के हो सबका कैपसिटर्स C हो तो फाइनल आफसर भी क्या आता है C तो एक्जाम में बिना किसी कल्कुलेशन के भी हम लोग आफसर को टिक कर सकते हैं बस यह प्रापर्टी हमको लग होना चाहिए कि अगर चाओ क्यापसिटर्स क्वल है C1 is equal to C2 is equal to C3 is equal to C4 तो कोशन का सरी आफसर क्या आता है C सबको कोशन सौन में आगे हैं बोट करने कोशन को तो बच्चों अभी हम लोग ने सीखा वीटिस्टोर्स ब्रिज में C1, C2 से बनने वाला एक अगला सर्केट जो वाकिए मुस्ट इंपर्डेंट है और उसका लॉजिक भी बढ़ा किया रहे कभी हम लोग ने इस बात को सीखा कि अगर किसी वीटिस्टोर्स ब्रिज में C1, C2, C3, C4 सब equal हो पहली बात को भी confuse मत होना C1, C2, C2, C4 पेचाने वे बढ़ा असान है और अगर ये सारे कैपसिटर्स इक्वल हो बरापर बरापर धारिता के हो इक्वल कैपसिटर्स के हो तो परिपक्ती परणामी धारिता भी इसी होती है ठीक है तो अगर सब इक्वल होगे डैसे बाड़ा एक्जांपल हम लोगों ने इसी का दुसरा कुशन ले लिया और इसमें सर्विट को हम लोगों ने ऐसे एरंजे कर दिया तरिकार्स को प्लिया है आप कुशन लगा लिए जबोगे बढ़ा असान है यह M, N, X, Y और यहां पर यह सारे कैपासिटर हमको गिवन है टू माइक्पो फैरड़ पुले बच्चे असान है अभी आपके साथने यह सर्कृट बना हुआ है उसी कहीं एक्जांपल बना हुआ है आप देखके आंसर तो समझ गए होगे कि परणामी धायता क्या है क्यों तोगी आपके पास एक करीदा आप लोगों ने सीख लिया है कि अगर C1, C2, C3, C4 सब इक्वल हों तो फाइनल क्यों आंसर होता है परणामी धायता वो C के बढ़ाब होती है कुछ ऐसा ही यहां पर दी है चाहिए आप कोश्चन को सॉल करो यहां ना सॉल करो हमको यह समझ में आ रहा है कि C1, C2, C3, C4 सारे दो माइक्रोफेरट दी है इसलिए परणामी धायता भी दो माइक्रोफेरट दी होगी कि स्विस्टोशन का सही आंसर कितना होगा तू माइक्रोफेरट और अगर कहीं पर कोई वैल्यू चेंज हो जाए जैसे हम लोग नहीं कहा कि सब्सक्राइट हमारे पारसी को कैपासिटर लगे हुए है इनको अगर हम लोग बदल दे तो भी आप कंफ्यूज ना होना तब आ लेकिन अगर ड्कासिटर एक्वल नहीं हैं तो यहां पर लिघा हो फाइल तो बड़ा सान है लिसे हम ईपर सर्क्ट और फिर ऑपि यह देखेंगे कि सीवन सीट्ट Luis में है कि parallel और सर्कुट को solve करके हमान सर को निकान फेगा रेर्ड देना पता है अब हम लोको दो बार को इसको देख नियका है इस प्रकार पर हम सर्कुट करें यहां पर यह एक्स और यह यह न कैसे रखना महिंने आंसों बताएगा पहले हम लोग क्या करेंगे, देखते जाएं फिदर में, पहले हम लोग क्या करेंगे, XM, कहां पर X, ये X और YM, कि दरी value given है, 2 microfarad, तो यहां पर हो गया 2 microfarad, ठीक, उसके बाद हमारे पास कौन सा है, MY, कहां पर MY, ये M और ये Y, तो 4 microfarad, उसके बाद ही कितना है, XM, तो ये X और ये N को कितना, 3 microfarad, और उसके बाद कितना बिटा, NY, तो नहां पर NY, ये N, और ये Y, 6 microfarad, सब कुसमें आगे हैं सरकिल बनाना, और बीच में जो middle लगा है, MN, MN, that is equal to 5 microfarad, बड़ा जान है, अब ये इस वाले form का question नहीं है, क्योंकि इसमें सारे क्या पसेटर ब सारे क्या पसेकर ऐसे अरेंज हैं, 2, 4, 3, 6 और 5, तो इतको हम लोग कैसे solve करेंगे, C1 is equal to 2 microfarad, एक बार question लगा के निखा देते हैं आपको, आद नहां direct कर लेगा, C2 is equal to 4 microfarad, C3 is equal to 3 microfarad, C4 is equal to 6 microfarad, और भीट इस्टोन बिच की balance condition, C1 upon C2 is equal to, C3 upon C4 से, जब लोगर simplify गिया, तो 2 by 4 is equal to 3 by 6, means 1 by 2 is equal to 1 by 2, इसका मुला ब्रज या circuit अपनी हमाना क्यारे balance है, और जब ये balance होगा, तो 5 microfarad को negligible मार्च पर छोड़ देगे, आप उसके बाद में हम लोग क्या प्लाई करेंगे, फार्मुला CQ वैलेंट C1, C2 upon C1 plus C2, plus C3, C4 upon C3 plus C4, that is the final capacitance, इसको हम लोग बोते हैं प्रणा निदा है, तो C1 की value कितनी 2 microfarad, C2 की value कितनी 4 microfarad, C3 की value कितनी 3 microfarad, और C4 की value कितनी 6 microfarad, तो C1 की जाने हम लोग क्या रखेंगे, 2, C2 की जाने हम लोग क्या रखेंगे, 4, upon कितना 2 plus 4, clear, और C3 की जाने कितनी 3, और इंटो 6 upon 3 plus 6, पूरी calculation को करने के बाद, जो result आएगा, यह है, परणानी दालेगा, इसी मोटों होते हैं, equivalent capacitors, और unit के आप होगी, microfarad kosher को ध्यान से टॉपता है, तो बच्चों, अभी हम लोगों ने यह सीखा, कि संधारित्रों के wheat stone bridge circuit को कैसे simplify किया दाता है, how can we simplify that, wheat stone bridge circuit, which consists of many capacitors, और उसके बाद हम लोगों ने सीखा, कि P upon, sorry, C1 upon C2 is equal to, C3 upon C4 को लगा कर, इसकी balance condition को कैसे निकाला जाता है, और अगर कोई wheat stone bridge balance हो, तो final capacitors को कैसे निकाला है, यह आज का topic बढ़ा important था, इसमें 2-3 examples भी हमने आपको करके दिखाए, आप इन questions को अपने आप दुबारा solve करें, question की practice करें, और topic को अपने revision में रखें, तो अगर exam में C1-C2 से बनने वाला wheat stone circuit आपके paper में आएगा, तो आप question को सही करेंगे, तो सभी लोगो उम्मीद ही है, यह पूरा topic अच्छी तरह सान में आया होगा, फिर भी अगर कोई problem हो, तो topic को बार बार आप revise करें, और कोई दिक्कात अगर इस प्रकार की आ रही हो topic को समझने में, तो आप comment करें, हम इसको दुबारा फिर से एक बार next video में explain करेंगे, तो बच्छों, आज आप इस topic को अच्छी तरह तयार कर लें, आगे अपने next video में हम लोग यह सीखेंगे, अगले next video में नए topic के साथ, आपसे फिर मुलागात होगी, तब तक के लिए जय हिल्द, जय बार जाज़त! कर।